Hello everyone, academic mathematics पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज ये आप लोगों की मैथमेटिकल क्लास नहीं होगी, इसमें हम लोग board exam से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं उस बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है, कि हम लोगों के board exam कब तक होंगे, स्पेशली ट्वेल्थ वालों का आईसीएसई बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड दोनों की बात करेंगे, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें कि तेईस दिसंबर को जो हमारे देश के शिक्षा मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक साहब, वो फेसबुक पे तेईस दिसंबर को लाइव आए थे, ठीक है। तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की थी उस लाइव सेशन में, ठीक है। स्पेशली उनका वो आ, इसी एग्ज़ाम्स board exam को लेकर लाइव सेशन था उनका, ठीक है। तो उन्होंने सबसे पहले डिस्कस किया था कि हम लोगों का जो प्रैक्टिकल है, अभी तक जो भी प्रैक्टिकल होते थे वो लगभग जनवरी एक से लेके जनवरी पंद्रह तक होते थे, ठीक है, ट्वेल्थ वालों के। ये सीबीएसई बोर्ड और आईसीएसई बोर्ड दोनों पे लागू हो रहा, ठीक है। तो अब की बार उन्होंने बताया कि जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स हैं, जो प्रैक्टिकल हैं, वो जनवरी में कंप्लीट नहीं करवाया जा पाएंगे, ठीक है। और ये जो प्रैक्टिकल डेट्स हैं वो शायद फरवरी में आए, ठीक है। तो शायद आप लोगों का जो प्रैक्टिकल डेट है वो फरवरी में हो, फरवरी में आप लोगों के प्रैक्टिकल हो, ठीक है। उसके बाद उन्होंने बताया क्या board exam ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। तो इसको उन्होंने क्लियर कर दिया था कि हाँ, जो board exam होंगे वो ऑफलाइन मोड में ही होंगे, आप लोगों को पेपर और पेन पे ही board exam देना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके लिए भी आप लोग श्योर हो जाइए कि आप लोगों को बोर्ड देना और पेपर पेन पे ही देना है। तो ये क्लियर हो गया कि आप लोगों का जो board exam होगा वो ऑफलाइन मोड में ही होगा, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग ऑफलाइन तरीके से जो भी पेपर सॉल्व करने के तरीके हैं वो आप प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। नंबर एक तो board exam होगा और वो ऑफलाइन मोड पे होगा, ठीक है। थर्ड पे आया क्या आप लोगों का ऑफलाइन प्री बोर्ड करवाया जाएगा। तो इसके लिए उन्होंने कहा कि हाँ, टाइम ज़्यादा रहेगा, क्योंकि भाई सिलेबस भी कम कर दिया गया, लगभग थर्टी परसेंट आप लोगों का सिलेबस कम ही हो गया है, ठीक है। तो उन्होंने कहा सिलेबस भी कम हो गया और आप लोगों का जो board exam है वो भी डेट लगभग दो महीने बढ़ जाएगा, ठीक है। ऐसे फरवरी में होना था, ये फरवरी से ना हो के अब मार्च या अप्रैल में होगा, ठीक है। लगभग मान के चलो मार्च में होगा, ठीक है। अभी तक जो मोटा मोटा आइडिया, चूँकि अभी कुछ डिसाइड नहीं किया गया कि एग्ज़ाम्स कब होंगे, लेकिन उन्होंने ये क्लियर कर दिया था कि फरवरी तक नहीं हो पाएंगे, ठीक है। तो आप लोगों का अभी तक जो भी प्री बोर्ड होता, सॉरी बोर्ड होता था वो फरवरी में हो जाता था, ठीक है। तो प्री बोर्ड के लिए पहले करवा लिया जाता था दिसंबर या जनवरी में, ठीक है। लेकिन अब की बार क्या हुआ, टाइम बढ़ने से आप लोगों के पास टाइम भी टाइम सफिशिएंट मिल रहा है, तो इसके लिए प्रो प्री बोर्ड के लिए उन्होंने कहा कि आप लोग फरवरी फरवरी में प्री बोर्ड करवा सकते हैं। तो स्कूल्स के लिए शायद ये डिसीज़न दिया जाए या फिर ये स्कूल्स को कहा जाए कि आप लोग प्री बोर्ड जो है वो फरवरी में ले सकते हैं एग्ज़ाम से एक महीने एक महीने पहले। क्लियर। फिर आते हैं हम लोग सिलेबस की बात कर लें कि सिलेबस में जो कमी हुआ, बहुत सारे लोग ये डाउट में हैं कि शायद सिलेबस और कम कर दिया जाए, तो इसके लिए उन्होंने क्लियर कर दिया कि नहीं, सिलेबस जो है तो वो थर्टी परसेंट ऑलरेडी कम कर दिया गया है, तो अब इससे ज़्यादा सिलेबस कम नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो ये मोटे मोटा पॉइंट थे कि क्या क्या चीज़ें होनी है। नंबर एक, आप लोगों का जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा वो जनवरी के बाद ही होगा। ठीक है। नंबर दो, board exam होगा, ये क्लियर है। ठीक है। और थर्ड पे आ जाएं, थर्ड पॉइंट की बात करें तो जो board exam होगा वो ऑफलाइन मोड में होगा। ठीक है। और फोर्थ पॉइंट की बात करें तो आप लोगों का जो सिलेबस है वो अब थर्टी परसेंट से ज़्यादा कम नहीं किया जाएगा। तो आप लोग अपने जो भी स्कूल्स हैं वहाँ से क्लियर कर लीजिए कि कितना कितना सिलेबस कम हुआ है, आप उसी के अकॉर्डिंग अपनी पढ़ाई कीजिए। क्लियर। तो ये छोटा सा अपडेट था जो हमको आपके साथ शेयर करना चाहिए था, हमने सोचा कि शेयर कर लें। ठीक है। बाकी जो भी हम लोगों के क्लासेस हैं रेगुलर वैसे ही चलती रहेंगी, आप लोग क्लासेस पढ़िए।
तो अभी तक का इतना ही अपडेट है। बाकी जो भी अपडेट्स आएंगे इससे रिलेटेड, board exam से रिलेटेड, वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करता रहूँगा। और हम लोगों की जो स्टडी क्लासेस हैं वैसे ही चलती रहेंगी। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन उसको भी प्रेस कर लीजिए, जिससे हम जो भी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करें वो आप लोगों को उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। बाकी मिलते हैं हम लोग नए क्लास के वीडियो में। Thank you.